हेलो, आज हम बनाएँगे दिल्ली के मशहूर कुलचे वाले छोले। ऑयल बिल्कुल नहीं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। इन्हें बनाने के लिए हमने 200 ग्राम साबुत सफ़ेद वाला मटर लिया है। और अब हम मटर को अच्छे से धो के रात भर के लिए भिगो के रख देंगे। इन्हें हम पाँच से छः घंटे दिन में भी भिगो के रख सकते हैं, फिर भी हमारी चाट अच्छी बन के तैयार होगी। ये मटर हमने ओवरनाइट भिगो कर लिए हैं और ये बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं। मटर हमारी अच्छे से फूल के डबल हो चुकी है। अब हम इन मटर को अपने प्रेशर कुकर में डाल देंगे और अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी हमें इसमें इतना डालना है कि हमारे जो मटर हैं अच्छे से डूब जाएं। ज़्यादा पानी हमें इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। और अब हम डाल देंगे इसमें आधा छोटा चम्मच नमक और हम इसमें कोई भी मसाला ऐड नहीं करेंगे और ढक्कन लगाकर तीन से चार सीटी लगवाएंगे। अब हम मटर को चेक कर लेते हैं। मटर हमारा अच्छे से गल चुका है। ये देखिए, बिल्कुल बढ़िया गला है। अब हम इसे ढक्कन हटाकर दो से तीन मिनट और कुक करेंगे, क्योंकि हमें पानी इसमें थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, इसलिए थोड़ी देर और पका लेंगे। बस अब ये मटर चाट बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। बिल्कुल ठेले वाला फ्लेवर लाने के लिए हम इसके लिए कुछ मसाला तैयार करेंगे। मसाला बनाने के लिए हमने एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच भुने जीरे का पाउडर, छोटा चम्मच काला नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक ही चम्मच चाट मसाला लिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बढ़िया वाला मसाला तैयार कर लेंगे। और इसमें डालने के लिए हमने एक बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है, एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, हरे धनिए की चटनी ली है और इमली का पानी लिया है, दो बारीक कटी हरी मिर्च ली है और थोड़ा सा अदरक लिया है और एक नींबू लिया है और थोड़ा हरा धनिया। अब हम मटर में जो मसाला तैयार करके रखा था उसको ऐड कर देंगे। मसाला डालने के बाद अब हम इसमें बारीक कटा टमाटर डाल देंगे, बारीक कटा प्याज डाल देंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हरा धनिया डाल देंगे, हरी मिर्च डाल देंगे, अदरक डाल देंगे इन सब चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसमें हरे धनिए की चटनी डाल देंगे। चटनी आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और अब हम इसमें इमली का पानी डाल देंगे। और अब हम इसमें सबसे लास्ट में आधा नींबू निचोड़ देंगे। नींबू हम इसमें आधा ही डालेंगे क्योंकि हमने इमली का पानी भी डाला है। आप चाहे तो नींबू ज़्यादा डाल सकते हैं, जितना आपको खट्टा खाना पसंद हो उतना नींबू डाल सकते हैं। सभी चीज़ें डालने के बाद अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और चाट हमारी अब बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए कितने अच्छे से बनके तैयार हुई है। और खुशबू तो इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही है। तो चलिए फटाफट से हम अपने दोनों में सर्व कर लेते हैं। घर में अगर चाट का मज़ा लेना है तो चाट दोने में ही सर्व करें। मैं तो हमेशा अपने घर में दोने रखती हूँ, तो मैंने दोनों में ही सर्व किया है। दोने में सर्व करने से क्या होता है कि बिल्कुल बाज़ार वाली फीलिंग आती है। और इसी तरह से हम अपने तीन पत्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, इनके साथ एक एक चम्मच भी रख देंगे। ये देखिए चाट हमारी बनकर रेडी है। अब हम फटाफट से एक चम्मच घी डालकर अपना कुलचे सेक लेंगे। कुलचे हम दोनों साइडों से अच्छे सेक के तैयार कर लेंगे। इस तरह से बनाएंगे तो बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट आएगा। तो एक बार इस तरह से ज़रूर बनाएं और अपनी फैमिली और बच्चों के साथ एंजॉय करें। ये सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थे। इस तरह से बनाइए और खाइए, आपको बाहर बाज़ार में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये आसान सी रेसिपी घर पे बना के आप भी इंजॉय कर सकती हैं। अगर ये मटर छोला की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। ये इतनी टेस्टी रेसिपी है कि इसे हम नान के साथ भी खा सकते हैं और चाट के रूप में भी खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही अच्छे लगते हैं और बनाने में तो कोई दिक्कत है ही नहीं। एक नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।